नमस्कार दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे WOR versus LEI के बीच होने वाले इस मैच के बारे में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे मैच के डिटेल्स के बारे में, मैच के जो पिच रिपोर्ट है उसके बारे में, दोनों टीमों की प्रोबेबल इलेवन किस तरह से रहेगी उसके बारे में, आ, कुछ रिकॉर्ड्स ज़रूर दिखाऊंगा जिससे कि आपको हेल्प हो। उसके बाद में आ, कुछ प्लेयरों के स्टैट्स दिखाऊंगा जिससे कि आपको ड्रीम इलेवन के ऐप में ही नहीं किसी भी और ऐप में अपनी एक विनिंग टीम बनाने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प हो जाएगी। और आखिर में मैं फिर से आपको ड्रीम इलेवन की एक विनिंग टीम तीन विनिंग टीम्स दिखाऊंगा जिससे कि आप अच्छी खासी अर्निंग कर सकेंगे और साथ ही साथ ड्रीम इलेवन में एक ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग भी जीत सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले एक बार फिर से रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया या फिर आप मेरे चैनल पर नए तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकॉन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक करना ना भूलिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं मैच की डिटेल से। दोस्तों, Englisg T20 Blast की ये मैच है WOR versus LEI यानी वर्सेस्टशायर वर्सेस लीसेस्टरशायर के बीच ये मैच होने वाला है। वेन्यू की बात करें तो ये county ground new road Worcester पर होने वाला मैच है दोस्तों, जो आज ही ये सत्ताईस ऑफ जून यानी आज ही ये मैच शाम को सात बजे होने वाला है। इसकी लाइव स्ट्रीमिंग आप अगर देखना चाहते हैं तो यूट्यूब पर भी देख सकते हैं या फिर टीम की वेबसाइट पर भी देख सकते हैं। अब चलते हैं पिच रिपोर्ट पर। तो पिच रिपोर्ट के, के बारे में जान लेते हैं। पिच रिपोर्ट के अनुसार पिछले कुछ मैचेस में यहाँ पे ये पिच बल्लेबाजों को काफ़ी ज़्यादा साथ दे रहा है, काफ़ी बढ़िया बल्लेबाजी यहाँ पर हो रही है, तो ज़रूर एक अच्छा स्कोरिंग मैचेस मैच यहाँ पे देखने को मिल सकता है। इतना ही नहीं दोस्तों, पहले बल्लेबाजी के बाद में जो दूसरी बल्लेबाजी होती है उनको तो ज़्यादा ये पिच बैटिंग के लिए साथ दे रहा है और ज़्यादातर मैचेस जो चेस कर रहे हैं वो ही जीत रहे हैं दोस्तों। तो ज़रूर जो भी बल जो भी टॉस जीतेगा पहले फील्डिंग का फैसला लेगा। यहाँ पे अब एक एवरेज टोटल की बात कर ली जाए तो अब तक यहाँ पे एक सौ पैंसठ का एवरेज टोटल बना है। वही अगर फर्स्ट इनिंग के एवरेज स्कोर की एवरेज की बात करें तो 174 यहाँ पे एवरेज टोटल बना है दोस्तों। तो अब बात कर लेंगे दोनों टीमों की प्रोबेबल इलेवन किस तरह से रहेगी। तो सबसे पहले वर्सेस्टशायर की बात कर लेते हैं तो उनकी टीम कुछ इस तरह से रहेगी डब्ल्यू ओ आर की, तो उस उन्होंने उनमें कुछ इस तरह से रहेंगे player B D Oliveira, R Wesley, J Levy, Ben Cox, D Mitchell, R Whitley, Ben Dwarshuis, E D Barnett, Ish Sodhi, D Pegington और सी मॉरिस। अब बात कर लेंगे लिस्ट शायर की प्रोबेबल इलेवन जो कि एल आई की है, तो उनके वो कुछ इस तरह से रहेगी। J Inglis, Scott Steele, A Lilly, Coin Akercombe, L Hill, R Patel, Ben Mike, L Kimber, C Parkinson, Naveen ul Haq, G Griffiths Griffiths. अब बात कर लेते हैं दोस्तों दोनों टीमों की लास्ट पांच मैचेस कैसे गए हैं, यानी उन्होंने किसमें किसने जीत हासिल की है और कितने लॉस हासिल किए। तो लास्ट पांच मैचेस की डब्ल्यू आर की प्रदर्शन देखा जाए तो डब्ल्यू ओ आर ने यहाँ पे देख सकते हैं आप डब्ल्यू एल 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 डब्ल्यू यानी win loss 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 win, यानी पिछले पांच मैचेस में डब्ल्यू ओ आर ने दो मैचेस जीते, वही तीन मैच हारे, यानी उनका परसेंटेज परसेंटेज कम है जीतने का। तो वही एल ई आई की बात करें तो डब्ल्यू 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 एल एल यानी उन्होंने पिछले पांच मैचेस में तीन मैचेस जीते तो दो मैचेस हारे, जो लास्ट दो मैचेस है वो हारे हैं। तो उनका प्रदर्शन डब्ल्यू आर से अच्छा है, एक मैच उन्होंने एक मैच ज़्यादा जीते है अगर बात की जाए तो। तो इस तरह से एल ई आई का यहाँ पे पलड़ा ज़्यादा अच्छा है। तो ठीक है दोस्तों, कुछ प्लेयरों के स्टैट्स दिखाने से पहले एक बात और दिखा देता हूँ कि आप देख सकते हैं कि मेरे कुछ पिछले कुछ प्रेडिक्शन काफ़ी सही जा रहे हैं। मैंने यहाँ पे ढाका प्रीमियर लीग में सैफुद्दीन को कैप्टन बनाया था और लिटिल दास को वाइस कैप्टन बनाया था, माफ़ कीजिएगा लिटिल दास को नहीं बनाया था, आ, मियाँ को वाइस कैप्टन बनाया था मैंने, आ, उन्होंने भी 120 पॉइंट दिए। मैं वेस्ट इंडीज वर्सेस अफ्रीका के भी अच्छी मेरी प्रेडिक्शन रही है, ज़रूर अगले वीडियो में स्क्रीनशॉट दिखा दूंगा। तो इस तरह से ये मैच काफ़ी बढ़िया गया था, तो काफ़ी अच्छे पॉइंट मिले थे इस टीम को। तो ज़रूर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह के अच्छे अच्छे प्रेडिक्शन आपको मिलते रहे। अब चलते इस लिस्ट पर, जैसे कि मैंने बताया था कुछ प्लेयरों के स्टैट्स आपको दिखा दूंगा। तो सबसे पहले बात करते हैं एल लेबी की। तो देख सकते हैं पिछले कुछ मैच इस टूर्नामेंट में उन्होंने अब तक 193 रन बनाए, जो काफ़ी बढ़िया बल्लेबाजी और काफ़ी अच्छी बल्लेबाजी कर रहे हैं। ज़रूर आप इनको अपनी टीम में ले सकते हैं। ये हॉट पिक्स है दोस्तों आपके लिए, इन पांचों को अपनी टीम में लेने की कोशिश ज़रूर कीजिएगा। उसके बाद बी डी ओलिवरा की बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं 178 रन यानी 178 रन भी बनाए, साथ ही साथ एक विकेट भी उन्होंने लिया है, जो कि काफ़ी बढ़िया है दोस्तों, अच्छी खासी ऑलराउंडर प्रदर्शन ये कर रहे हैं। इसके बाद सी मॉरिस की बात करें तो 10 विकेट्स ये ले चुके हैं, काफ़ी अच्छी और परफॉर्मेंस है उनका भी काफ़ी अच्छा है, ज़रूर आप इनको भी लेने की कोशिश ज़रूर कीजिएगा। उसके बाद एरोन लिली, जी हाँ, इनकी तो क्या बात है दोस्तों, देखिए 248 रन तो बनाई है, साथ ही साथ चार विकेटें भी इनको मिली है, जो कि काफ़ी बढ़िया ऑलराउंडर प्रदर्शन है। ज़रूर आप इनको भी अपनी टीम में लेने की कोशिश कीजिए। उसके बाद जे इंग्लिश, जी हाँ दोस्तों, 285 रन काफ़ी बढ़िया है दोस्तों, काफ़ी अच्छे स्ट्राइक रेट और एवरेज से खेल रहे हैं तो काफ़ी बढ़िया प्लेयर है। ज़रूर आप इनको भी अपने टीम में शामिल कीजिएगा ताकि आप ग्रैंड लीग में जीत सकें। तो इस तरह से ये पांचों प्लेयर के स्टैट्स मैंने आपको दिखाए जो कि काफ़ी बढ़िया थे। ज़रूर आप इन सबको लेने की कोशिश कीजिएगा अगर पॉइंट की कोई दिक्कत नहीं आती है तो। तो आप चलते हैं ड्रीम इलेवन के ऐप पे और मैं आपको तीन ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम्स दिखा देता हूँ, जिससे कि आप अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं, साथ ही साथ ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग भी जीत सकते हैं। तो इस तरह से हम ड्रीम इलेवन के ऐप पे आ चुके हैं। तो ऐप पे हम आ चुके हैं, जिस तरह से यहाँ पे हम देख रहे हैं कौन सी टीम का है, तो ये है वो team W R versus L I. तो इसके बारे में हम बात कर रहे हैं। इस पर आप क्लिक करनी है, आपको क्रिएट टीम पे क्लिक करनी होगी। मैं my team पर क्लिक करूंगा क्योंकि ऑलरेडी मैंने तीन टीम्स बना के रखी है, सिर्फ आपको एडिट करके दिखाता जाऊंगा और किसको कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया वो भी बताऊंगा। तो चलिए my team पर क्लिक कर देता हूँ और पहली टीम को एडिट करके दिखा देता हूँ। तो दोस्तों हम आ जाते हैं यहाँ पे कीपिंग में। यहाँ पे कीपिंग में हमारे पास दो ऑप्शन है, जे इंग्लिश और बी कॉक्स। दोनों के दोनों बढ़िया खेल रहे हैं दोस्तों, काफ़ी अच्छे खेल रहे हैं। लेकिन जैसे कि स्टैट्स में मैंने दिखाया था, जे इंग्लिश ने काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस किया है अब तक, तो ज़रूर मैं उनके साथ अभी इस टीम में जाऊंगा। अभी बी कॉक्स को नहीं लूँगा। बाकी ज़्यादा प्लेयर अच्छे प्लेइंग इलेवन में शामिल ही नहीं हुए ये <coughs> सॉरी दोस्तों, या फिर एक खेले हैं पर उन्होंने इतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं किया। अब चलते हैं बल्लेबाजी पर। तो बल्लेबाजी में ऑफकोर्स हमारे पास आर वेटली तो रहने ही वाले, जे लिबी भी रहने वाले, आर विसेल भी रहने वाले। तो इन तीनों को तो हमने स्टैट्स में दिखाया था, तो तीनों ने काफ़ी बढ़िया प्रदर्शन किया है, ज़रूर हम इनके साथ जाने वाले। तो जो चौथे प्लेयर है वो एस स्टील है, इनका भी परफॉर्मेंस पिछले कुछ मैचेस में काफ़ी बढ़िया रहा है और अच्छे खासे प्लेयर है, ज़रूर काफ़ी परसेंटेज लोगों ने इनको लिया है, तो काफ़ी बढ़िया है। दोनों चारों प्लेयर काफ़ी अच्छे स्ट्राइक रेट और एवरेज से खेल रहे हैं और लगातार पिछले कुछ मैचेस में अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं। तो इस तरह से चार बल्लेबाज हम देख रहे, R Whatley, J Libby, R Wessel और एस स्टील को हमने इस टीम में शामिल किया है बल्लेबाजी में। अब चलते हैं ऑलराउंडर में, तो तीन ऑलराउंडर के साथ हम जाने वाले। सी एकरमैन काफ़ी बढ़िया प्रदर्शन रहा है दोस्तों पिछले कुछ मैचेस में, तो ज़रूर आप इनके साथ भी जा सकते हो। ए लिबी, ए लिली के साथ भी आप ज़रूर जा सकते हैं, काफ़ी बढ़िया प्लेयर है और काफ़ी अच्छे ऑलराउंडर है दोनों को दोनों। मैं आ, कोशिश करूंगा कि हर टीम में ले लूँ इनको, आ, तो ये दोनों तो हमारे हर टीम में रहने वाले। तो इस टीम में हमने बीडी ओलिवरा को भी शामिल किया है, जैसे कि हमने देखा है परफॉर्मेंस इनका भी काफ़ी बढ़िया रहा है और अच्छे खासे पॉइंट दे रहे हैं। तो इस तरह से ये तीन ऑलराउंडर हमारी टीम में आ चुके हैं। अब गेंदबाजी पर चलते हैं तो यहाँ पे नवीन उल हक, जी हाँ दोस्तों, इनका भी प्रदर्शन काफ़ी बढ़िया रहा है और कोशिश करेंगे कि हम इनको भी हर टीम में ले। काफ़ी पिछले दो तीन मैचेस से तो काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस रहा है, ज़रूर हम हाँ इनके साथ जाएंगे। तो अब अगले जो गेंदबाज है जी ग्रिफिट्स ग्रिफिट्स, तो इनको भी हमने इस टीम में लिया है, काफ़ी अच्छे परफॉर्मेंस कर रहे हैं और अच्छा अच्छी खासी गेंदबाजी कर रहे हैं और पिछले कुछ मैचों में तो काफ़ी अच्छे। सी पैकरसन को भी बढ़िया गेंदबाज है दोस्तों और पिछले तीन मैचेस में पचास से भी ज़्यादा पॉइंट उन्होंने दिए हैं, तो इनको भी हम नहीं छोड़ सकते, काफ़ी अच्छे प्लेयर है, आप ज़रूर इनके साथ जा सकते हैं। तो ये काफ़ी बढ़िया टीम बन चुकी है दोस्तों, ज़रूर आप इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए यूज कीजिए, स्मॉल लीग के लिए यूज करके इसे वेस्ट मत कीजिएगा। तो ठीक है दोस्तों, कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं, किसको कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया ये देखा देता हूँ। जैसे कि हमने स्टैट्स में देखा था जे इंग्लिश को काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस रहा था दोस्तों उनका, तो ज़रूर हम उनको वाइस कैप्टन बना रहे हैं यहाँ पे। और एस टेल का भी परफॉर्मेंस उनसे भी बेटर रहा है, तो उनको हम कैप्टन बना रहे हैं। दोनों के दोनों काफ़ी बढ़िया है दोस्तों। जैसे कि जे जे इंग्लिश कीपर रहे तो उसकी वजह से डबल ऑप्शन हो जाते हैं, कीपिंग के स्टंपिंग या कैचिंग के पॉइंट हमें प्लस मिल जाएंगे और बैटिंग के तो मिलने ही वाले। और एस स्टील भी काफ़ी बढ़िया बल्लेबाज है दोस्तों, काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस रहा है इनका पिछले दो, दो चार मैचेस के तो देखा तो हर बार ड्रीम टीम में ये शामिल है, तो इसीलिए हमने इनको कैप्टन बनाया। तो आप ज़रूर इन्हीं के साथ जाइए, अगर उल्टा करना चाहते तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन मुझे लगता है कि यही कॉम्बिनेशन सही रहेगा। अब एक बार टीम प्रीव्यू ज़रूर करा दूंगा दोस्तों, देखते हैं यहाँ पे आते हैं टीम प्रीव्यू पर। यहाँ पे हमने एक कीपर के साथ जा रहे हैं जे इंग्लिश, इसकी वजह से हमारे पास चार बल्लेबाज के ऑप्शन हो जाते हैं, जैसे कि R Whitley, J Lillee, R Wesley और उसके बाद एस स्टील को। तो वही ऑलराउंडर में हमारे पास तीन ऑप्शन हो जाते हैं, सी एकरमन, ए लिली और डी बी डी ओलिवरा। तीन गेंदबाजों को हमने लिया है जी ग्रिफिट्स, ए नवीन उल हक और सी पाकिस्तान। तो इस तरह से काफ़ी बढ़िया टीम बन चुकी है दोस्तों, जो कि ग्रैंड लीग के लिए बनी ऐसा मुझे लग रहा है। आप इस कैप्टन बनाइए एस्टेल को और वाइस कैप्टन जे इंग्लिश को बनाइए, उल्टा भी कर सकते हैं, जे इंग्लिश को कैप्टन और एस्टेल को वाइस कैप्टन बना सकते हैं, तो कोई प्रॉब्लम नहीं दोस्तों। तो इस टीम को सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम को एडिट करके देख लेते हैं दोस्तों।
फिर से हम आ चुके हैं कीपर पर, तो यहाँ पे हमने थोड़ा रिस्क ज़रूर लिया है, लेकिन बी कॉक्स भी काफ़ी बढ़िया प्लेयर है और अच्छे खासे फॉर्म में ज़रूर आप इनके साथ भी जा सकते हैं। जे इंग्लिश को हमने इस टीम में नहीं लिया है, काफ़ी टक्कर हुई है इन दोनों में, काफ़ी बढ़िया पॉइंट है। हालांकि बी कॉक्स के पॉइंट ज़रूर कम है, शायद मैचेस भी कम हो सकते हैं, लेकिन काफ़ी देख सकते हैं जे इंग्लिश को 94% से भी ज़्यादा लोगों ने लिया है और बी कॉक्स को 33% लोगों से ने लिया है। तो यहाँ पे अगर ग्रैंड लीग जितनी है और अगर जे इंग्लिश का, का अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो हमने पिछली टीम में लिया है और अगली टीम में भी हम उनको शामिल करेंगे, तो आपको दो टीमों में फ़ायदा होगा ही। लेकिन बी कॉक्स को अगर अच्छा परफॉर्मेंस कर देते तो आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा, क्योंकि 33% ही लोगों ने इनको लिया है और 94% इंग्लिश को लिया है। तो इस वजह से बी कॉक्स को मैंने यहाँ पे थोड़ा तुक्का लगाया है, ज़रूर सक्सेस हो गया तो काफ़ी फ़ायदा होगा आपको। इसके बाद हम चलते हैं बल्लेबाजी पर। बल्लेबाजी में वही चार बल्लेबाजों को हमने वापस लिया है, आर वाइटली, जे लिबी और आर वेस्ली। तो एस स्टील को भी हमने इस बार शामिल किया है। बाकी इतना कुछ परफॉर्मेंस खास किसी का नहीं है, कुछ लोग कुछ नहीं किया है, लेकिन पिछले कुछ मैचेस में उनका डाउन रहा है। इस वजह से इन चारों के साथ ही मैं ज़रूर जाना चाहूँगा। आप चाहूँगा ऑलराउंडर पर, तो यहाँ पे हमने सी एकरमैन को वापस से लिया है, ए लिली को नहीं ले पाए हैं, लेकिन उनसे भी टक्कर के और हमने ऑलराउंडर लिए। बी माइक को हमने इस बार लिया है और ई बर्नेट भी पिछले 2-3 मैचेस में काफ़ी बढ़िया प्रदर्शन रहा है, तो इनके साथ भी हम ज़रूर जा सकते हैं। और ये दोनों भी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं और हमने सी एकरमैन को नहीं छोड़ा है, तो काफ़ी बढ़िया ये भी ऑलराउंडर है दोस्तों, ज़रूर आप इनके साथ भी जा सकते हैं। आप चाहे तो इन तीनों को टीम में ज़रूर ले सकते हैं। अब और गेंदबाजी की बात करें तो यहाँ पे हमने फिर से नवीन उल हक को नहीं लिया है दोस्तों, यहाँ पे हमने लिया है सी पकरसन को वापस लिया है। यहाँ पे डी पेकिंग पेगिंटन को लिया है दोस्तों, ये भी बढ़िया परफॉर्मेंस कर रहे हैं। सी मॉरिस ने भी काफ़ी बढ़िया प्रदर्शन किया, हमने स्टैट्स में देखा है, तो इनके साथ भी हम जाने वाले हैं। इस तरह से तीन गेंदबाज हमने लिए हैं जो कि काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस कर रहे हैं और अच्छी खासी बॉलिंग कर रहे हैं। तो इस टीम को भी हम कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और कैप्टन और वाइस कैप्टन देख लेते हैं। इस टीम का कैप्टन मैंने सी एकरमन को बनाया, काफ़ी बढ़िया प्रदर्शन कर रहे हैं। पिछले कुछ चार मैचेस में मेरे ख्याल से उन्होंने 50-60 से भी ज़्यादा पॉइंट दिए हैं हर बार, तो इसके इनके साथ ज़रूर हम कैप्टन के लिए जा सकते हैं, क्योंकि देख सकते हैं आप 48% से भी ज़्यादा लोगों ने इनको कैप्टन बनाया। और अब हम बात कर लेते हैं वाइस कैप्टन की, तो सी पाकिस्तान इनका भी प्रदर्शन काफ़ी बढ़िया रहा है। और मैं हमेशा बोलता रहता हूँ कि एक कैप्टन और वाइस कैप्टन में से एक ज़रूर थोड़ा रिस्की लगाइए और एक सेफ लगाइए। तो सी एकरमैन को हमने सेफ लगा लिया है, तो सी पाकिस्तान भी काफ़ी अच्छे प्लेयर है, अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं पिछले कुछ मैचेस से, तो इनको भी मैं रिस्की नहीं कहूँगा, लेकिन काफ़ी कम लोगों ने इनको वाइस कैप्टन लगाया, तो इस वजह से आपको ही ज़्यादा पॉइंट मिलेंगे अगर ये अच्छा कर देते हैं। तो इस वजह से मैंने उनको वाइस कैप्टन बनाया। तो दोस्तों एक बार टीम प्रीव्यू ज़रूर करा दूंगा। ये टीम थोड़ी हटके है दोस्तों, ज़रूर आप चाहे तो ग्रैंड लीग के लिए लगाइए, नहीं तो आप ये स्मॉल लीग के लिए यूज कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो कीपिंग में हमारे पास बी कॉक्स है, R Wheatley, J Libby, R Wessels और स्टील को हमने बल्लेबाजी में लिया है। ऑलराउंडर की बात करें तो सी एकरमन को लिया है, ई बर्नट को लिया है, बी माइक को लिया है। उसके बाद सी मॉरिस को लिया है, सी पाकिस्तान को लिया है और एन पेगिनटॉन को लिया है, डी पेगिनटॉन को। तो इस तरह से ये भी टीम काफ़ी बढ़िया है, ज़रूर आप चाहे तो इसे स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आप नहीं चाहते कि ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करना तो कोई दिक्कत नहीं। तो इस टीम को भी हम सेव कर लेते हैं और तीसरी और आखिरी टीम को एडिट करके यहाँ पे देख लेते हैं, जो भी काफ़ी बढ़िया है आपको ड्रीम इलेवन की ग्रैंड लीग के लिए। दोस्तों यहाँ पे मैंने थोड़ा हटके सोचा है, कीपिंग में हम आ चुके हैं, जे इंग्लिश और बी कॉक्स दोनों को हमने लिया है, काफ़ी बढ़िया प्रदर्शन कहा किया है। जैसे कि हमने देखा था जे इंग्लिश के तो स्टैट्स तो काफ़ी बढ़िया थे और बी कॉक्स भी बढ़िया खेल रहे हैं और अच्छा खासा प्रदर्शन कर रहे हैं। तो इन दोनों को हमने इस टीम में लिया है, काफ़ी बढ़िया प्रदर्शन रहा है। अब चलते हैं बल्लेबाजी पर। तो बल्लेबाजी में वही चार बल्लेबाजों को फिर से लिया है, R Whitley, J Libby, R Wessels और एस टेल्स। तो इस इन चारों को ज़रूर अपनी टीम में रखिए दोस्तों, बाकी किसी को ले या ना ले, ये चार बल्लेबाज काफ़ी बढ़िया प्रदर्शन कर चुके हैं, तो ज़रूर हम इनको अपने इस टीम में रखेंगे। हालांकि दो कीपर होने की वजह से हमारे पास ऑलराउंडर का एक ऑप्शन कम हो जाएगा, क्योंकि तीन गेंदबाज हमें लेने ही होते। तो यहाँ पे हमारे पास दो जो अच्छे ऑप्शन थे ऑलराउंडर में, सी एकरमन और ए लिली, दोनों को हमने इस टीम में ज़रूर लेना है और हर टीम में ज़रूर लेना है। तो इन दोनों को हमने इस टीम में लिया है। बेडी ओलिवरा को नहीं ले पाए हैं और किसी और को भी नहीं ले पाए, क्योंकि दो कीपर के साथ हम जाने वाले थे। तो इस वजह से यहाँ पे दो अच्छे ऑलराउंडर हमको मिल गए, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। अब चलते गेंदबाजी पर। तो गेंदबाजी में न, नवीन उल हक को वापस लिया है दोस्तों। इस बार मैंने बी डावरिश को लिया है, काफ़ी अच्छा प्लेयर है ये भी और अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं। और आखिर में सी एकरमन को हम, पाकिस्तान को हम वापस ले रहे हैं। तो ऐसी ये भी टीम काफ़ी बढ़िया बन चुकी है दोस्तों, ज़रूर आप इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए ही यूज़ कीजिएगा। आप चाहे तो स्मॉल लीग के लिए यूज़ कर से, कर सकते हैं, लेकिन ग्रैंड लीग का सोच के ही मैंने ये टीम बनाई है। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिए कि ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करें। टीम प्रीव्यू एक बार ज़रूर करा दूंगा मैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं दो कीपर के साथ हम जा रहे हैं, बी कॉक्स, जे इंग्लिश। वही चार बल्लेबाज हम लेंगे, R Whitley, J Libby, R Wessel और ए स्टील को। तो वही हमने ऑलराउंडर में यहाँ पे दो ही ऑलराउंडर लिए, सी एकरमन और ए लिली। तो यहाँ तीन गेंदबाज हमने लिए, सी पाकिस्तान, एन नवीन उल हक और बी डावरिश। तो काफ़ी बढ़िया ये भी टीम बन चुकी है, ज़रूर आप इसे ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग दोनों के लिए यूज कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कंटिन्यू पर क्लिक करके कैप्टन और वाइस कैप्टन की। तो हमने इस टीम में काफ़ी बढ़िया कैप्टन चुना है, वो है ए लिली। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी बढ़िया पॉइंट वो तीन चार मैचेस से दे रहे, ज़रूर आप इनके साथ जा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं दोस्तों।
अगर आप चाहे तो ग्रैंड लीग है दोस्तों, तो ग्रैंड लीग के लिए थोड़ा हमें हट के सोचना होगा। काफ़ी कम लोगों ने इनको कैप्टन बनाया, वाइस कैप्टन ज़्यादा लोगों ने लगाया, लेकिन कैप्टन काफ़ी कम लोगों ने लगाया। तो अगर ये अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो ज़रूर आपको ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। वही नवीन उल हक को हमने वाइस कैप्टन बनाया, इनको भी करीब करीब पाँच परसेंट लोगों ने वाइस कैप्टन बनाया, तो ज़रूर हम इनके साथ भी वाइस कैप्टन के लिए जा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। रिस्की नहीं लगता मुझे, क्योंकि मैं रिस्की नहीं बोलूँगा, क्योंकि करीब करीब दस परसेंट लोगों ने इनको कैप्टन बनाया है ए लिली को, तो क्या रिस्की नहीं है। और चौबीस परसेंट लोगों ने वाइस कैप्टन लगाया, तो ये भी बिल्कुल रिस्की नहीं है दोस्तों। यानी ए लिली एक सेफ कैप्टन बन सकते हैं। और नवीन उल हक को भी पाँच परसेंट लोगों ने वाइस कैप्टन बनाया, तो मुझे नहीं लगता कि ये भी ज़्यादा रिस्की है। ज़रूर अच्छा परफॉर्मेंस अगर ये कर देते हो तो आप ही को फ़ायदा होगा, ग्रैंड लीग भी जीत सकते हैं या फिर ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं। तो ज़रूर आप इनके साथ जा सकते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन के लिए, कोई प्रॉब्लम नहीं दोस्तों। ठीक, ठीक है, अम, तो टीम को सेव कर लेते हैं दोस्तों। एक बार फिर से तीनों टीमों को, अम, मैं आपको कुछ कैप्टन और वाइस कैप्टन के सजेशन दे देता हूं दोस्तों। एस स्टील को कैप्टन बनाने के बाद अगर आप पकरसन, अकरमन या फिर जे ए लिली या नवीन उल हक को वाइस कैप्टन बना सकते हैं। उसके बाद एकरमन को कैप्टन बनाने के बाद जे Englisg को भी वाइस कैप्टन या कैप्टन बना सकते हैं। जे Englisg को कैप्टन कहीं ना कहीं ज़रूर बनाइएगा दोस्तों, अगर ज़्यादा टीम्स लगाते हैं तो, क्योंकि काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस रहा है और इन सभी में से वाइस कैप्टन किसी को भी लगा सकते हैं। तो आप इन तीनों छः की छः प्लेयर में किसको भी कैप्टन और किसी को भी वाइस कैप्टन बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। ये आप पर निर्भर करता है कि आप इस किनको कैप्टन या किसको वाइस कैप्टन बना सकते हैं। तो I hope आपको ये टीमें ज़रूर पसंद आई होगी, ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो ज़रूर पसंद आया हो तो ज़रूर इसे लाइक कर दीजिए। साथ ही साथ आपको कौन सी टीमें ज़्यादा पसंद आई और कौन सा कैप्टन और वाइस कैप्टन का कॉम्बिनेशन पसंद आए, इन सवालों के जवाब भी मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि उनको भी थोड़ा फ़ायदा हो, ड्रीम इलेवन में हो या फिर वो किसी और ऐप में खेल रहे हो तो ज़रूर उनको भी फ़ायदा हो सकता है इस वीडियो से, तो ज़रूर उनके साथ भी इसे शेयर कीजिए। आखिर में एक बात कहूँगा कि अगर मेरे टीमों में आपको कुछ चेंजेस करने हो तो ज़रूर चेंजेस कीजिए, और मेरे कैप्टन और वाइस कैप्टन से भी अगर आप सहमत नहीं हैं तो ज़रूर वो भी चेंजेस कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा दोस्तों, काफ़ी रिस्की साबित हो सकता है आपके लिए और काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो सकता है आपको। इसी तरह जाएंगे तो मुझे नहीं लगता कि कहीं भी आपको नुकसान हो सकता है। पहली टीम मैं बता देता हूँ ग्रैंड लीग के लिए बनाई है, दूसरी टीम मैंने स्मॉल लीग के लिए बनाई है और तीसरी टीम ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग दोनों के लिए आप जा सकते हैं। ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा बोल सकता हूँ मैं। दूसरी टीम भी आप ग्रैंड लीग के लिए चाहते हैं तो ज़रूर जा सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि ये स्मॉल लीग के लिए ही बेटर है। तो इस तरह से अगर आपने अब तक, फिर से बता देता हूँ, अगर आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया या फिर आप मेरे चैनल पर नए तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह के अच्छे अच्छे वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचे और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक करना ना भूलिए। तो ठीक है दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।